Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, girls sweater, baby sweater, gents sweater, cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डाले हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डालना है। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपने साइड कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। फर्स्ट रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए बैक साइड से पैटर्न की सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकेंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदे से हमें तीन फंदे बनाने। तो देखिए एक धागा अपनी साइड दो, फिर बुन के तीन। अब नेक्स्ट हमने इन्हीं चार फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन, धागा पीछे, एक फंदे से तीन फंदे बना लेंगे। नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदे से हम तीन फंदे बना लेंगे, एक दो तीन, फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक फंदे से तीन फंदे बना लेंगे, एक धागा अपनी साइड दो, फिर बुन के तीन। लास्ट में हमारे तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। जो एक फंदे से हमने तीन फंदे बनाए थे उनमें से एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सेंटर वाला सीधा, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने। ये देखिए जो एक फंदे से तीन फंदे बनाए थे उसमें से देखिए बैक साइड से एक फंदा हमने बिना बुने, एक फंदा बुन के फिर एक फंदा बिना बुने। नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो एक फंदे से तीन फंदे बनाए हैं इनमें से एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा बुन के उतारेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने। अब नेक्स्ट हम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर तीन फंदे सीधे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर लास्ट में हमारे तीन फंदे सीधे आ जाएंगे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए ये जो उल्टा फंदा दिखाई दे रहा, ये वाला फंदा और ये एक्स्ट्रा फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए हमने दो का एक करना है तो इस फंदे को इस तरीके से पलटाएंगे, फिर दो का एक कर लेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे। नेक्स्ट हमने दो का एक कर लेना है, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे। अब देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको पलटाएंगे और नेक्स्ट फंदे के साथ ऐड करके बुन लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर दो का एक, एक एक्स्ट्रा फंदा और एक बुना हुआ फंदा, दो का एक करना है, फिर एक फंदा उल्टा बुनना है, फिर दो का एक कर लेना है, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, फिर दो का एक करेंगे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, फिर नेक्स्ट फंदा पलटाएंगे एक्स्ट्रा वाला, फिर दो का एक कर लेंगे। लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे, सॉरी एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा आ जाएगा, एक फंदा सीधा, फिर एक फंदा उल्टा। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे। बैक साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो को हमने फ़र्स्ट रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई, बैक साइड से देखिए एट्थ रो। एट्थ रो को हमने पैटर्न की सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। पहला फंदा उतार लेना है और बैक साइड से हमने एट्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए रिपीट एंड शिफ्ट की एक रो पहला फंदा उतार लेंगे। इस तरीके से धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए एक फंदा हमने उल्टा बुना, धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे, एक धागा अपनी साइड दो, फिर बुन के तीन, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट देखिए तीन फंदे उल्टे आएँगे, एक दो तीन, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा पैटर्न वाला फंदा आ जाता है, इस पे एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे, एक धागा अपनी साइड दो, फिर बुन के तीन। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, फिर एक फंदे से तीन फंदे बनाएँगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे आ जाएँगे, एक दो तीन, धागा पीछे, एक फंदे से हमें तीन फंदे बना लेने हैं। फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे आ जाएँगे, धागा पीछे, एक फंदे से तीन फंदे आ जाएँगे, एक दो तीन, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट एंड शिफ्ट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.